नमस्कार। जिंदगी में फर्क सिर्फ सोच का होता है, सकारात्मक या नकारात्मक, वरना सीढ़ियां तो वही होती हैं जो किसी को तो ऊपर लेकर जाती हैं और किसी को नीचे लेकर आती हैं। तो बस अपनी उसी सोच को बदलना है ताकि आप हमेशा ऊपर जाने वाली सीढ़ियों का ही चुनाव करें। और इस सोच को सही दिशा दिखाते हैं ज्योतिष गुरु दीपक कपूर जी आपके तारे में। ज्योतिष गुरु, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
तो जैसा हमने शुरुआत में कहा कि जिंदगी में सब कुछ आपकी सोच पर निर्भर करता है, क्योंकि अगर सोच बदलती है तो कर्म खुद ब खुद उसके मुताबिक बदलने लगते हैं। तो अभी आपको अपने आने वाले पलों के लिए कैसे अपने कर्मों में छोटे मोटे परिवर्तन लाने हैं, इसकी शुरुआत करते हैं मेष और वृषभ के साथ।
मेष राशि वालों के लिए कुछ परेशानियों भरा समय जरूर है, लेकिन अपना भरोसा न खोएं। लोगों को नाराज करके या खुद दुखी होके कुछ हासिल नहीं होगा, इसलिए लोगों से दूरियां ना बढ़ाएं। क्या करना चाहिए इस समय में? देखिए, इस समय ही कुछ ऐसा है कि भाग्य को आजमाने से नुकसान हो सकता है, इसलिए इस बात को पहले सोच लें कि अगर कुछ गलत हो सकता है तो हो जाएगा। एक बचाव का माहौल बना के चलना ज्यादा जरूरी है इस समय में। क्या ना करें इस समय में, रिश्तों में भी और खासकर किसी प्यार के रिश्ते में अपना आपा ना खोएं। छोटी छोटी बातों को लेकर बात को बिगाड़े नहीं। लोगों से तालमेल रखना इस समय बहुत ज्यादा जरूरी है। वृषभ राशि वालों के लिए कामकाज की स्थिति सुखद बनी हुई है और लाभ की संभावनाएं सुंदर बनी हुई हैं। इसी के चलते आप बहुत कुछ करने के लिए प्रतिबद्ध भी हैं। वैसे भी मेहनत का कोई दूसरा विकल्प होता नहीं। क्या करना चाहिए इस समय में? घर परिवार में सुख शांति बनाए रखने का समय है। साथ ही साथ काम को आगे बढ़ाने के लिए भी लोगों को चाहिए होगा, लेकिन प्राथमिकता रिश्तों को संभालने की है जो आप भलीभांति कर पाएंगे। क्या ना करें इस समय में, घर परिवार की अच्छाई को नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। कुछ रुकावटें रहेंगी जो जिंदगी का एक दस्तूर है, उनके चलते रिश्तों में अविश्वास ना बनाएं और उथल पुथल ना उभरने दें।
जी, तो रिश्तों में अविश्वास सही नहीं है, इस पर ध्यान दीजिएगा। हमें ध्यान देना है सवाल पर, और सवाल हमारे सामने है रमानंद झा, जो कि अपनी बेटी मंजुल प्रिया के लिए पूछ रहे हैं। तीस तीन उन्नीस सौ सत्तानवे, तीन बजकर पचास मिनट दोपहर बाद इनका जन्म हुआ है। आ, मावली, उदयपुर, राजस्थान। आ, मेडिकल फील्ड के लिए ट्राई कर रहे हैं। आप, आपकी बेटी शायद मेडिकल फील्ड के लिए ट्राई कर रही हैं। दो बार अटेम्प्ट भी ले चुकी हैं लेकिन सक्सेस नहीं मिली है। कब तक उनको मेडिकल फील्ड में सफलता मिलेगी?
रमानंद जी, आपने अपनी बेटी मंजुल के बारे में पूछा, उसकी पढ़ाई लिखाई के बारे में। मंजुल की कुंडली है सिंह लगन की और वृश्चिक राशि की। उसकी महादशा इस समय चल रही है जी शुक्र की, और अंतर्दशा चल रही है बृहस्पति की जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक। आपने कहा कि कैरियर बनाने के लिए वो मेडिकल फील्ड की दिशा में जाना चाह रही है। दो अटेम्प्ट भी किए हैं लेकिन सफलता नहीं मिली है। मैं ज़रूर कहूँगा कि मंजुल का इस समय जो जो दशा चल रही है, जो समय चल रहा है, वो मददगार है पढ़ाई की ओर, उसका ध्यान अच्छा है। लेकिन साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मेडिकल से हटके भी उसके लिए अच्छे विकल्प हो सकते हैं। अपनी सोच कुछ ऐसी बनाइए, बातचीत कीजिए, अच्छे रास्ते हैं, उस बारे में सोचिए ज़रूर।
अहम बात है, जिंदगी में कभी कभी हमें समझना यह पड़ता है कि सब कुछ तैयारी होने के बावजूद सिर्फ एक दिशा में बढ़ते रहना भी क्या सही होता है। ये आपको इस समय सोचना है। कुछ और दिशाएं भी हैं जिस तरफ वो बढ़ सकती हैं, उनमें कोई कमी नहीं है। दिशा सही क्या होगी इसका चुनाव करना है। हमें आगे बढ़ना है और मिथुन और कर्क राशि अब आपके बारे में समझना है, तो आइए देखते हैं आपका राशिफल क्या कहता है।
मिथुन राशि वालों के लिए आपका समर्पण इस समय बहुत बड़ी अच्छाई आपको दे सकता है। कामकाज में या कारोबार में पैसा लगाने की इच्छा भी बनी रहेगी। इसी कारण अपनों को संभालना भी आसान हो जाएगा। क्या करना चाहिए समय में? कामकाज में लोगों के समर्थन की जरूरत पड़ेगी। अपने प्रदर्शन को और बेहतर करने की भी गुंजाइश है, जिसे अपने प्रयास से आप जरूर कर पाएंगे। थोड़ी सी कोशिश बड़ी संभावनाओं को खोल सकती है। क्या ना करें इस समय में? जीवन में आगे बढ़ना है तो अपनी मेहनत की ताकत को कम ना समझें। एक कदम आगे और दो कदम पीछे हटा लेने से कोई लाभ नहीं हो रहा। अपने प्रयास में इर्रेगुलर बिल्कुल ना बने। कर्क राशि वाले रिश्तों की दिशा में कुछ ऐसा सोच रहे हैं कि सब कुछ खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। बहुत सी अच्छाई के बावजूद कुछ ऐसे मुद्दे जरूर हैं जिन्हें समझने और संभालने की जरूरत पड़ेगी। उस दिशा में अपनों के समर्थन को भी प्राप्त करना हो। क्या करना चाहिए समय में? कम्युनिकेट करें, लिखकर, बोलकर, किसी भी तरह से बातचीत करके रास्ता जरूर खोलेगा। आपकी अच्छाई और आपकी सूझबूझ इस समय आपका पूरा साथ देगी। क्या ना करें इस समय में? अपने विचारों को व्यक्त करते समय किसी भी तरह की गलतफहमी बिल्कुल ना पैदा करें, क्योंकि उससे नुकसान आप ही का है। कर्क राशि वालों के लिए तारों के इशारे कह रहे हैं कि छुटपुट परेशानियों का समय है, लेकिन याद रखने की बात यह है कि जो भी लिखित दस्तावेज हो उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो गलती आपको परेशानी में डाल सकती है।
तो वक्त आ गया है अगली राशियों पर जाने का, लेकिन जाने से पहले एक बार फिर आपको याद दिला दें कि सोच, ये हमारे आज के एपिसोड का जो सूत्र है वो है सोच। अपनी सोच को आपको बदलना है, आपके कर्म खुद ब खुद बदलने लगेंगे। तो आइए आपकी सोच को बदलने के लिए कुछ बढ़िया चीजें जो ज्योतिष गुरु ने आपके लिए सोची हैं वो आप तक पहुंचाते हैं।
सिंह राशि वालों के लिए घर परिवार के प्रति सद्भावना बनाने का अच्छा विचार है मन में, फिर भी आप चिंतित हैं क्योंकि कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है जो आपके हित में नहीं है। इस वजह से संभल के कदम रखना ज्यादा जरूरी होगा। क्या करें इस समय में? अचानक लाभ का सुंदर योग बना हुआ है आपके लिए, जिससे आपके हालात जरूर सुधर सकते हैं। वैसे भी लाभ की परिस्थितियां आपके लिए मददगार बनी रहेंगी। अपने मन की दुविधा को हटा के ऐसा विचार आपको बनाना ही पड़ेगा। क्या ना करें इस समय में, सिर्फ लाभ या पैसे को कमाने का विचार ही ना रखें मन में। सफलता प्राप्त करने के लिए अपने प्रदर्शन को बहुत ऊंचे स्तर का बनाने की जरूरत है। सिंह राशि वालों के लिए खास हिदायत भी है इस समय में। अगले एक महीने तक हर सोमवार को आप मंदिर जरूर जाएं और किसी शिव मंदिर में माथा जरूर टेकें। कन्या राशि वाले लोगों की मदद भी जरूर करेंगे और लोग आपको समझ भी पाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ चुनौतियां ऐसी बनी रहेंगी जिसमें आपको रुकावटों का एहसास होगा। उसमें आपकी गलतियां या आपकी अति उत्तेजित विचार भी शामिल होंगे। क्या करना चाहिए समय में? घर परिवार में बड़े बुजुर्गों की सूझबूझ का फायदा जरूर उठा लें, पर ऐसा करते हुए अपने नुकसान की स्थिति की ओर भी एक नज़र जरूर रखें, क्योंकि खुद की गलतियों का समय है, इसलिए संभलना जरूर होगा। क्या ना करें इस समय में, स्वार्थ चाहे अपने मन में हो या किसी और के मन में, होता नुकसानदायक ही है। यह समय ही कुछ ऐसा है जिसमें किसी भी तरह के स्वार्थ को अपने विचारों में बिल्कुल ना जोड़ें। सिर्फ अपने हित में ना सोचें, लोगों की और अपने चाहने वालों की ज़रूरतों को भी पूरा कर लें।
कभी कभी अपने से हटकर अपनों के बारे में भी सोचना पड़ता है और ये वक्त शायद कुछ ऐसा ही है आपके लिए। सवाल लेते हैं। सवाल हमारे सामने ज्योतिष गुरु आ रहा है राजेंद्र गुप्ता का। डेट ऑफ बर्थ है छह तीन उन्नीस सौ छिहत्तर, बदायूं में इनका जन्म हुआ है, उत्तर प्रदेश में, छह बजकर उनतालीस मिनट सुबह। जॉब से बहुत ज़्यादा परेशान हैं आप, आपकी मेल से भी लग रहा है नौकरी नहीं मिल रही है। अच्छा, इस वजह से आप परेशान हैं। क्या इनके लिए बिजनेस सही रहेगा? शायद आप बिजनेस करने का भी मन बना रहे हैं। तो ज्योतिष गुरु इनकी कुंडली क्या कहती है? जॉब अगर है तो कब तक मिलेगी या बिजनेस के बारे में सोचें?
राजेंद्र जी, आपकी कुंडली है कुंभ लगन की और मेष राशि की। आपकी महादशा इस समय चल रही है राहु की और अंतर्दशा चल रही है बृहस्पति की जून दो हज़ार अठारह तक। जॉब से परेशान है, नई जॉब भी नहीं मिल रही है, यहां तक आप सोचने पे मजबूर हैं कि क्या कोई बिजनेस कर लेना चाहिए। देखिए, मैं बिजनेस की सलाह इस समय बिल्कुल नहीं दूंगा। दूसरी बड़ी बात यह है कि इस समय जॉब को बचा के चलना है, जॉब को खतरे में नहीं डालना है, ये बड़ी बात है इस समय की। आगे चल के लगभग अप्रैल से जुलाई दो हज़ार सत्रह के बीच में आपको नई जॉब मिल सकती है।
अप्रैल से जुलाई दो हज़ार सत्रह आपकी नौकरी का वक्त है, लेकिन उसके लिए आपको तैयार रहना होगा और आपको तैयारी कराएगा आपके तारे हर रोज इसी वक्त। आगे बढ़ते हैं। तुला और वृश्चिक राशि अब आपके लिए क्या है ज्योतिष गुरु के पास, वो जानते हैं।
तुला राशि वालों के लिए धन तो आ जाएगा, लेकिन धन को वापस कैसे करेंगे ये चिंता मन में बनी रह सकती है। इसलिए धन के लेन देन में सतर्कता बरतनी होगी। धन एकत्रित करना या अपनी समृद्धि को बढ़ाना ये ऐसा विचार है जिसकी एक कीमत होती है और उस कीमत को बढ़ने ना दें। क्या करना चाहिए समय में? अपने खर्चों को नियंत्रित करने की जरूरत है, उससे आपकी परेशानियों को भी नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। ऐसा विचार मन में रहेगा तो बात बन जाएगी। क्या ना करें समय में, ऐसा ना सोचें कि बदलाव से ही लाभ की स्थिति बनेगी। अगर आप किसी विचार को लेकर संतुष्ट नहीं हैं तो उस रास्ते पे बिल्कुल ना चलें इस समय में, ऐसा ही कहते हैं आपके तारे। वृश्चिक राशि वालों को अपनी काबिलियत पे भरोसा करने का समय है। इसी वजह से आपके प्रयास और आपकी आकांक्षाएं आपको सही दिशा दिखा रही हैं। जैसे क्या करना चाहिए इस समय में? अपने प्रयास को अपने काम में लगाने की कोशिश करनी होगी आपको। फाइनेंशियल प्लानिंग की भी जरूरत बनी रहेगी इस समय में। क्या ना करें इस समय में, अपने कामकाज और अपनी मेहनत से जुड़े लाभ को कम ना समझें। बूंद बूंद से ही सागर भरता है और इस जुमले को भुलाएं नहीं।
तो आपके तारे में अब बारी आ गई है धनु और मकर, आपके लिए आपका राशिफल जानने की। और जैसा हमने कहा था, आपका राशिफल दरअसल आपकी सोच पर काम करता है। आपकी सोच आपके कर्मों को बदलती है। तो जिंदगी में सब कुछ जुड़ा हुआ है आपस में। तो आइए इसी कड़ी को समझने की शुरुआत करते हैं ज्योतिष गुरु के राशिफल के साथ।
धनु राशि वालों के लिए सुख है, समृद्धि है, लेकिन कुछ लापरवाही भी है जिसके चलते नुकसान होता चला जा रहा है। इस वजह से अपने धन को और अपनी बचत को संभालने की जरूरत है। क्या करना चाहिए समय में? कामकाज एक ऐसी प्राथमिकता है जिस ओर आपको ध्यान देना ही होगा और उससे बड़ा लाभ भी आपको मिल सकता है। काम में पैसा लगाएंगे तो उसका पूरा लाभ आपको मिलेगा। भाग्य की भूमिका भी आपको मदद करेगी आपकी अपनी इन्वॉल्वमेंट को बनाए रखने के लिए। क्या ना करें इस समय में, मैं फिर भी कहूंगा कि सिर्फ भाग्य के भरोसे बिल्कुल ना चलें। अगर आपकी इच्छाएं कुछ ऐसी हैं कि चमत्कार हो जाएगा तो वो चमत्कार होने वाला नहीं है। आपकी मेहनत से आप अपनी जिंदगी के लिए अपना रास्ता आसान जरूर कर पाएंगे। मकर राशि वालों के लिए कुल मिलाकर अच्छा समय चल रहा है जिसमें कोई कमी नहीं है और यही कारण है कि आप अपने मित्रों से जुड़ पा रहे हैं, उनसे समर्थन भी ले पा रहे हैं। क्या करना चाहिए इस समय में? किसी ऐसी सलाह से बचें जो आपके खर्चों को बढ़ाने के लिए दी जा रही है। पढ़ाई लिखाई में और ज्यादा केंद्रित हो जाने की जरूरत है इस समय में।
और इस कमी को दूर करने का प्रयास आपको करना ही पड़ेगा। क्या ना करें इस समय में, जो भी सलाह आपके खर्चों को बढ़ाने के लिए दी जा रही है उसमें छुपा हुआ नुकसान भी शामिल है। ऐसे किसी रास्ते पर बिल्कुल ना चलें जो आपके जीवन की परेशानियों को बढ़ा दे।
तो यहां पर लेना होगा हमें एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले फिर आपको याद दिला दें कि आप अपने सवाल हमारे ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं, लेकिन place of birth, time of birth और डेट ऑफ बर्थ के साथ, ताकि सही कुंडली बन पाए और उसका सही आकलन आप तक पहुंच पाए। छोटी छोटी बातों का ख्याल रखिएगा। हम हमेशा आपके साथ हैं, हर रोज आपके साथ हैं। अभी बस एक छोटे से ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।